तो आपरीवन आप सभी को मेरे यूटिब चैनल टफ इग्जाम में फिर से एक बार स्वागत है आसा है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और बड़े होंगे देखें ये वीडियो का आप ही इंपॉटेंट है उन सभी स्टुडेंट के लिए जो भी स्टुडेंट यहाँ प अपर नाम है वो सभी कैंडीट यहाँ पर अपना अड्मिशन ले सकते है ठीक है हम इसseven चैनल भी कर न हमें जबते करके करने में वह सारी आपको मैं पहलए बता देना चाहता हूं यहां पर हम इसे वीडियो में यहाँ पर merit list में नाम आ चुका है, वो admission कैसे लेंगे, ठीक है, यह आपका first merit list है student, मैं आपको बता दू, यह आपका first merit list है, इसके बाद यहाँ पर second भी आएगा, third भी आएगा, जैसा है यहाँ पर seat रहेगा, उसके सबसे यहाँ पर आएगा, ठीक है, तो चली यहाँ पर हम द data admissions regarding, मैं आपको वीडियो बना कर दे दू, और आप यहाँ पर finally देखकर अपना admission ले ले, ठीक है, देखे, मरवाड़ी कोलेज राजी में जो भी candidate admission लेंगे, dear student, कोई दिक्कत की बात नहीं, आप आराम से admission यहाँ पर ले लीजेगा, पर सबसे पहले, इस वीडियो को complete एक ब 20s for student के section में, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह जो है 11th, आपका लिखा हुआ 11th first provenance selection list has been published last date of admission 15 अगस्त 2022, ठीक है, sorry 5 अगस्त 2022, ठीक है, आपका जो last date है dear student, वो 5 अगस्त 2022 रखा गया है, यहाँ पर last date, ठीक है, तो आपको क्या करना है, simplis को cut कर देना, यहाँ पर आपको से देखिए, एक बार वीडियो को जरूर देखिए, उसके बाद ही यहाँ पर अपना admission कराईएगा, ठीक है, यानि कि online admission लिजेगा, ठीक है, यहाँ पर जैसे यहाँ आएंगे dear student, तो यहाँ पर आने के बाद, यहाँ पहले एक option था cut up list का, ठीक है, यहाँ पर ऊपर में एक option था, cut up list का, बट वो भी हटा दिया है, तो कोई दिकत की बाद नी, आप यहाँ पर admission जो है, open apply online admission पे click करेंगे, जैसे ही click करेंगे, dear student यहाँ पर खुल जाएगा, अच्छी भीग के लिए आप यहाँ पर desktop साइट पे कर लिजेगा, जैसे कि मैंने कर लिया, ठीक है, उसके यहाँ पर उपर आएंगे, और यहाँ पर आपको एक option दिख रहा होगा, देख लिजे, cut up list 2022, आपको क्या करना है, simply click कर देना है, clear है, जैसे click करेंगे, देखे, यहाँ पर आपका पहले help line नमबर दिया गया, अगर कोई दिकत है, तो आप इस help line नमबर पे 10 बजे सुबा से चार बजे साम तक call करके पूच सकते हैं, उसके बाद देखे, यहाँ पर क्या क्या है, ठीक है, धिहान से देखे, आपको पता ही होगा, यहाँ पर boys और girls का दो section है, तो सभी के लिए अलग-अलग list यहाँ पर निकाले गए है, ठीक है, देखे, यहाँ पर लिखा first cut of list 11th class and admission guideline ठीक है, यानि कि जो admission लेना है, उसके लिए यहाँ पर guideline प्रोवाइड किया गया है, और cut of list आपका दिया गया है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देखे, आपको पता होगा, तीन section होता है, तो girls और boys का मिला का total 6 section हो जाएगा, ठीक है, जैसे कि first provincial selection list आपका intermediate of commerce girls के लिए, और यह भी है आपका intermediate of commerce boys के लिए, ठीक है, यह आपका commerce का होगी, आप boys and girls के लिए, उसके बाद है, first selection list है, ISC intermediate of science girls section के लिए, उसका first selection list है, ISC boys section के लिए, ठीक है, तो आप girls है, boys है, उस तरह से अपना list पे click कर लिजेगा, art science यो भी है, ठीक है, वीडियो को ध्यान से दिख के लिए, ठीक है, तो आप यहाँ पर simply देख सकते हैं, आपका जो है, total यहाँ पर professional selection list आचुक है, first ठीक है, अब हम यहाँ पर cutoff में चलते हैं, cutoff list यहाँ पर देखते हैं, ठीक है, देखे, dear student जैसे यहाँ पर first cutoff list पे click किए, यहाँ पर वो download हो गया, और यहाँ पर मैं open कर लिए, ठीक है, क्या-क्या लिखी हुए है, मर्माडी कॉलेज राची, intermediate first selection list, provisional admission, 2022 से लेकर 2024 session के लिए, ठीक है, last date जो आपका admission का रखा गया, डिए student 5 अगस्त का रखा गया, ठीक है, ध्यान से देखेगा, 5 अगस्त के लिए रखा गया, उसके बाद यहाँ पर date admission के लिए started from 13th July 2022, ठीक है, यानि कि आज आपका 30 July है, आज से आप यहाँ पर अभी से admission ले सकते है, portal अगर खुल गया होगा, तो नहीं तो second time से try करिएगा admission हो जागा, ठीक है, देखे, यहाँ पर आपका intermediate आपका दिया हुए, boys section के लिए, intermediate के लिए, ठीक है, जो last date है, तीज जिला द के लिए है, उसके बाद आपका commerce के लिए है, ठीक है, यहाँ पर देखे, commerce के लिए आपका BC1, BC2, ST, SC का सबका दिया हुए, ठीक है, आप देखे, provisional selection list कैसे चेक करेंगे, तो यहाँ पर इसके लिए website पाएंगे, यहाँ पर यहाँ आपका, जैसे की example के लिए, मैं लिजे, आप लिजे की intermediate of science, math या भायो किसी के लिए अपलाई की है, आप boys है, तो आपको क्या करना है, simple इस पर क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे, यह डानलोड होगा, open कर लिजेगा, open करते, यहाँ पर आपका आजाएगा, ठीक है, देखे, cut-up list यहाँ पर art science, commerce दिनों का दिया ठीक है, आप देखे, यहाँ पर आपका completely दिया हुआ है, merit list आपका general के लिए, और cut-up आपका 84 गया हुए, ठीक है, आप देख लिजे, यहाँ पर आपका धीरज कुमार, उसके बाद आरियन कुमार, जो भी नाम है, आप यहाँ पर father name के साथ, और आपका aggregate percentage कितना था, उसी क यहाँ पर cut-up बना दिया गया, ठीक है, अराम से आप यहाँ पर देख सकते हैं, पूरी अच्छी तरीका से, आपको क्या करना है, example के लिए मान लिजे, आपका नाम यहाँ पर अमीद कुमार है, ठीक है, तो आप क्या करेंगा, आपका नाम है कि नहीं, आप simply यहाँ यहाँ कैसे लेंगे, ठीक है, हम इस वीडियो में वो बात करने वाले, तो आसा है कि यहाँ पर professional selection list देखने आपको आ गया होगा, admission के लिए क्लिए क्लिए पर एक option है, pay fee online, ठीक है, आपको इस पर क्लिक कर देना, जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको उसी तरह से, जो आप admission के अपलाई किये थे, email एडियो और password डालके login करेंगे, login करने के बाद आपको वहाँ पर pay admission fee का option आजाएगा, ठीक है, अब admission लेने से पहले, जो आपका guideline है, क्या information है, जो आपको जान लेना है, वो आप देख लीजे, काफी important है, बहुत लोग स्टुडिन ध्यान नहीं देते है और फिर वो बाद में पस्ता आते है, ठीक है, तो क्या है, हम जल्दे अल्दी से आपको बता दे रहें, ताकि आपको समझ में आजाए, ठीक है, एके करके हम आपको बता दे रहें, देखें, यहाँ पर first में आपका जो guideline है, वो लिखा गया, प्रोविजनली admission in class 11, will be taken purely on the merit best आपका merit best पे 11 class का admission होगा, पूरी तरी से जो committee के तरफ से निर्धारित किया गया, ठीक है, दूसरा जो information है, वो आपका काफी important है, provisional admission list will be taken online, जिनका यहाँ पर provisional admission है, यह आपका एक तरह से complete admission नहीं होगा, dear student, यह बात ध्यान रखे, complete admission तभी होगा, जब college campus में आप जाक apply कियाते हैं, उसी तरह से यहाँ पर आप login करेंगा और आप admission ले सकते हैं, third में जो है, वो आपका काफी important है, वो देख लिजे, a student are directed to keep their relevant original document certificate ready, which then we uploaded during the online application, बोल रहा है कि जो भी student में हाँ पर admission लेंगे, वो सारे अपने original certificate को तयार रखेंगे, जब कभी भी वो आप यहाँ पर admission लेंगे तब, ठीक है, यानि कि वहाँ पर admission लेने के बाद आपको physically verification करवाना जाएगा, करवाया जाएगा, जो कि college में जाकर करना है, देखिए, उसके बाद बोले जारा है, admission आपका अभी confirm नहीं होगा, आप अभी admission पी पे कर रहे हैं, यानि admission आपका हो गया, बट वो provisional ही हुआ, ठीक है, पूरी तरह से confirm admission नहीं, तो confirm उसी time होगा, जब आपको incentive physical verification करेंगे, document और certificate को college के authority के साथ, ठीक है, यानि college में जाकर आपको verification करवाना है, ठीक है, उसके बाद बोला जारा है, कि जो आपका college में physical document verification का update होगा, वो आपको college के website और या फिर electronic media के मदद से किसी भी तरह दे दिया जाएगा, तो जैसे verification का यहाँ पर date आता है, आपका certificate का मैं आपको वीडियो बना कर update कर दूँगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जो आपको यहाँ पर physical verification के लिए जाएंगे college media student, तो आपको यह सारे student को यहाँ पर document लेकर जान है, दुसरा में marksid class 10, original और jerox, और आपका SLC याँ CLC, ठीक है, SLC यानि की school living certificate या फिर TC बोल सकते है, जो आपका है, वो आपका original होना चाहिए, TC आपका original होना चाहिए, जो की college के आप में जमा ले लिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपको पता होगा, TC original जमा होता है, उसके candidate को जमा करना है, जो jack board से नहीं है, जो jack board से है, और यहाँ पर भी 12 आपका jack board से हो रहा, इन सभी लोगों को migration नहीं देना है, बट आप migration ले कर जाएगा, जैसा वो बोलेंगा, वैसा करिएगा, ठीक है, other board को migration लगता है, CBSC से माल लीजे, CBSC का को student है, या ICSC का है, जो भी candidate य हाँ पर आप reservation दी हैं, तो आपको यहाँ पर देना ही देना पड़ेगा, यह बोल रहे है, ठीक है, उसके बाद बोला जा रहा है कि देखी, हम यहाँ पर आपका admission को cancel कर सकते हैं, अगर यह सब circumstances आपके साथ होता है, तो क्या बोल रहा है, देखे, बोल रहा है, if the student does not turn on the date of physical verification, जिस दिन आपको physical verification के लिए बुला जाता है, अगर आप नहीं जाते हैं, तो आपका admission को cancel कर दिया जाएगा, शाती साथ, आपको वहाँ पर फीस भी नहीं दिया जाएगा, वो दिया लिग दिया गया है, यहाँ पर कि उनके द्वारा जमा की गई फीस निम्रिकित परिश आपका admission को cancel कर दिया जाएगा, आपका seat दूसरे को allowed कर दियागा, second merit list के लिए, ठीक है, c में यहाँ पर काफी important update है, वो आप देख रीजे, क्या बोल रहे है, if there is mismatch name, date and figure, हम आपको बोले थे form जब भरियेगा, तो सारे spelling सही भरियेगा, जो आपका certificate में वही भरियेगा, न तो वहाँ पर admission आपका नहीं होगा, तो वही बोल रहा है, कि यहाँ पर name में mismatch नहीं होना चाहिए, date, birth और figure में आपका mismatch नहीं होना चाहिए, जो आप upload किया है, और original document जो आप देएंगे, ठीक है, वहाँ पर check होता है, if the student might unable to submit SLC और CC, ठीक है, character certificate और SLC अगर आप नहीं ठीक है, 8 में बोल रहे, college ID will be issued at the time of physical verification, देखिये, जैसे ही आप यहाँ पर college campus में जाएंगे, आपका physical verification होगा, जो online receipt होगा, admission का, और आपका जो admission registration के time form बरे होंगे, वो receiving निकला होगा, वो दोनों को लेकर जाना है, physical verification आपका सारे document का कराना है, एक copy आपको जमा देना है, प आपके लिए सबसे important है, ठीक है, तो वो आपको physical verification करवाएंगे, तो इसी type आपको college ID दे दिया जाएगा, उसके बाद 9 में बोला candidate have to no claim for admission once last date is over, अगर last date खतम हो जाता है, यानि कि 5 तारिक आपका last date ID is doing, 5 August 2022, ठीक है, आप यहाँ पर 30 तारिक से या आज से यहाँ पर ले सक दियाएगा, यह बात आप ध्यान रखिएगा, आप काफी important है, बाद मैं आप यहाँ पर college को किसी तरह से बोल नहीं सकते कि आपको date नहीं दिया गया, ठीक है, तो यह complete update था, मैंने सुच आपको बता दे, क्योंकि बहुत सारे candidate यहाँ पर form भरे थे, और बोल रहे थे कि admission कै मैं आपको बता दिया, intermittent section में आएंगे, admission यहाँ पर आपको click करना है, उसके बाद यहाँ पर login कर लेना है, यहाँ पर click करके pay fee online में, जैसे pay fee online में click करेंगे, आपको यहाँ पर email ID और password मागेगा, login कर लिजेगा, उसके बाद वहाँ पर pay admission fee का option दिख जाएगा, वहाँ पर admission fee pay करके, आप completely अपना admission ले लिजेगा, ठीक है, इसके अलाबा जो भी आगे update रहेगा, मैं आपको देते रहूँगा, अगर चैनल पर नहीं है, तो please subscribe करें, ताकि आपको regular वीडियो मिलते रहे, thanks for watching, have a nice day